Hello everyone, welcome back to our channel Hyper Trade SB. मैं हूं मोहम्मद सोहेल। अगर आप पहली बार यूट्यूब चैनल पे आए हैं, यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। ये मेरा व्हाट्सअप नंबर है। अगर आपको कुछ भी क्वेरी है रिगार्डिंग टैनला एंड आपका पर्सनल पोर्टफोलियो जो भी होगा, कुछ भी डाउट है, आप मुझे इस नंबर पे व्हाट्सअप कर सकते हैं या डायरेक्ट कॉल भी आप कर सके, मुझसे बात कर सकते हो। दोस्तों अभी टैनला में मैं कितने बार बाइंग दिया उतने बार टारगेट हिट हुआ, ठीक है। अभी मैं आपको बताता हूँ, मैं ट्वेंटी नाइन्थ जनवरी को एंट्री दिया था, नाइनटीन फरवरी को प्रॉफिट बुकिंग हो गया। उसके बाद मैं नाइनटीन फरवरी में ट्वेंटी नाइन फरवरी में ये बताया कि लेवल्स कौन से कौन से मिलेंगे। उसके बाद फ्रेश बाइंग का मैं ग्यारह मार्च को भी वीडियो अपलोड किया था। ग्यारह मार्च कहाँ पे है, ये है आपका ग्यारह मार्च। यहाँ पे भी मैं बताया था स्टॉक में नाइन ट्वेंटी फाइव से लेके नाइन टेन के इन बिटवीन हमारा एंट्री होगा। हमारे एंट्री के बाद स्टॉक हो गया फॉल। और मैं अपने वीडियो में क्या बताया, जब तक स्टॉक एट ट्वेंटी थ्री का लेवल ब्रेक नहीं करता करके नीचे कहीं पर भी रेड कैंडल क्लोज नहीं करता, स्टॉक में फॉल देखने को नहीं मिलेगा। अगर इसको मेजर फॉल भी देना है तो स्टॉक को बॉटम फिशिंग का भी डबल बॉटम फिशिंग जाना होगा लैग करते हुए। स्टॉक कहीं पर भी लैग नहीं किया, स्टॉक डायरेक्ट सपोर्ट पकड़ के हमारे टारगेट क्या थे, nine sixty, nine ninety, one zero one five, one zero three zero. और आज का ही क्या है, one zero three one point seventy पैसा, जिधर हमारे पूरे टारगेट स्टॉक में हो गए अचीव। हम लोग हर टारगेट के बाद स्टॉक में क्या करते हैं, ट्रेल करते हैं। तो अभी यहाँ पे क्या है, अगर आप देखोगे हमारा एंट्री के लेवल के पास आया और ये 960, यहाँ पे देखो 919 से लेके यहाँ पे 1030 तक एक ही कैंडल में पूरे टारगेट लगा दिया, कहीं पर भी ट्रेलिंग यूज नहीं हुआ। और वही बात मैं अपने यहाँ पे group tele free Telegram group में भी अपडेट दे चुका हूँ। और अगर आप फ्री Telegram Group चैनल पे नहीं हैं तो डिस्क्रिप्शन में लिंक है, क्लिक करिए, ज्वाइन करिए। और यहाँ पे मैं क्या बताया, dear group members, swing trade जो हम लोग टैनला का लिए थे 28 डेज के अंदर हमारा वर्किंग डेज में 11.7% का प्रॉफिट बुकिंग हो गया। 910 की एंट्री है, 1015 का टारगेट है। और मैं 1030 नहीं देख लिया था इसलिए मैं 11% बोल रहा हूँ, पर हम लोगों को 12.2% का स्टॉक में प्रॉफिट बुकिंग हुआ है दोस्तों। तो अभी हम लोगों को यहाँ पे क्या करना है, अभी मैं आपको बताऊंगा। 200 EMA पे ये जो क्लोजिंग दिया है, यहाँ पे फ्राइडे लाइव मार्केट में ग्रीन कैंडल क्लोज कर रहा है, तो मैं वेट करूंगा रिजेक्शन का। जो रिजेक्शन का बाइंग होगा नाइन।
थर्टी फोर पे होगा। अगर टैनला में हमारा फिर से रीबाइंग होगा तो 934 पे होगा, अगर रीबाइंग नहीं होगा तो हमारा कहाँ पे होगा, 967 पे होगा, या इन बिटवीन 934 से 967 के इन बिटवीन होगा दोस्तों। तो ये था मेरा एनालिसिस टैनला को लेके। अगर आपको स्टॉक पे एनालिसिस समझ में आया, वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए एंड यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। Thank you for watching my video.